सरकार अपने 10 साल के कामकाजगा रिपोर्ट कार रख रही है हम अगले 25 साल का रोडमैप बना रहे हैं और अपने तीसरे टम के पहले 100 दिन का प्लान भी बना रहे हैं दूसरी तरब हमारे जो विरोधी हैं वो भी नए किर्देवान बना रहे हैं आज ही उन्होंने मोदी को 104 भी गाली दी है औरंग जेब कहकर नवाजा गया है मोदी की खोपड़ी उड़ाने का एलाम किया गया है इन सब पॉजिटिव नेगेटिव बातों के बीच दुनिया का सबसे बड़ा इलेक्शन जारी है 26 से ज़्यादा पुलिटिकल पार्टियां करीब 97 करोड मतदाता 97 करोड वोटर्स करीब 2 करोड फर्स्ट रम वोटर्स लोग तंत्र के इस पर्व में हिस्सा लेने जा रहे हैं मज़र अब डेमोक्रिसी के तौर पर ये हर भारतिय के लिए यहाँ इस हॉल में बैठे प्रत्यक व्यक्शी के लिए और आपके टीवी के दर्शकों के लिए भी उतनी ही गर्व की बात है साथियों आज पुरी दुनिया 21 सदी को भारत की सदी कहती है बड़ी बड़ी रेटिंग एजन्सीज बड़े बड़े अर्थ सास्त्री बड़े बड़े जानकार राइजिंग भारत को लेकर बहुत आश्वस्त है और इन लोकों के मन में कोई इप नहीं है बड़ नहीं है नो इप नो बड़ अखर ऐसा क्यों है कोई सबालिया निशान नहीं है ऐसा क्यों है ऐसा इसलिए है क्योंकि पूरी दुनिया आज ये देख रही है कि पिछले दस साल में भारत ने कितने बड़े परिवर्तन किये है आज आज के बाद से जो सिस्टिम बना जो वर्क कल्चर बना उस सिस्टिम में ये ट्रांस्फर्मेशन लाना इतना आसान नहीं था लेकिन ये हुआ है और ये हम भारतियों ने ही करके दिखाया है आज भारत का कॉन्फिडेंस लेवल हर भारतियों की बापों में जलगता है आज हम विक्सिद भारत की बात कर रहे हैं आज हम आत्मनिर पर भारत की बात कर रहे हैं और लोग चाहे विपक्ष में हो देश के भीतर हो या देश के बाहर हो सब भारत की उपलब्धियां देख रहे हैं सिर्फ दस साल में पचीस करोड लोगों का गरीबी से बाहर निकलना क्या ऐसे ही हो गया होगा क्या शिरफ 10 साल में भारत का 11 नमबर से पाँचवे नमबर की एकोनो मी बन जाना क्या ऐसे ही हुआ होगा क्या सिरफ 10 साल में भारत का фorex निजव बढ़कर के 700 बिलियन डोलार के पार होई पहुच जाना ऐसे ही हुआ होगा क्या सिर्फ 10 साल में भारत का एक्सपोर्ट 700 बिलियन डॉलर पार कर जाना क्या ऐसे ही हुआ होगा और ये तो अभी कुछ भी नहीं है अभी तो और भी आगे जाना है करनाटका देश विदेशगिल 360 विगरी सुध्य विवरगिलन निम्मा कै बेलुगलले पडिलिके एक क्यू आर कोडना क्यान माड़ी नम्मा चानल पालो माड़ी नोटिफिकेशन आन माड़ी